WWE में इस साल का सबसे बड़ा मैच और सबसे बड़ी खुसकबरी मिलने वाली है ये बात बिलकुल पक्की हो गई है कि सेथ रोलेंस सर्वाइवर सिरीज से पहले बन जाएंगे वर्ल्ड हेविवेट चैंपियन पर इस चीज से बीगी के करियर को जटका लगेगा क्योंकि बीगी इतनी जल्दी WWE चैंपियनसिप हारने वाले हैं पर इस बात से WWE फैंस दुखी नहीं होंगे क्योंकि इस बार के रोयल रंबल में होने वाला है सेथ रोलेंस वर्सिस जोन सीना का मैच और वो भी WWE चैंपियनसिप के लिए है कुछ सालों पहले जब जोन सीना वर्सिस सेथ रोलेंस का मैच समर स्लैम में हुआ था तब जोन सीवर्ड ने सेथ रोलेंस की हेल्प करती थी और जोन सीना मैच हार गए थे पर इस बार रोयल रंबल में ऐसान नहीं होगा और सबसे बड़ी बात ये है कि इस बार जोन सीना रोयल रंबल में बनेंगे 17 बार वर्ल्ड हेविवेट चैंपियन और जोन सीना के चैंपियन बनते ही WWE का माहूल बदल जाएगा और 2022 की रसल मेनिया के मेन इमेंट में फिर होगा जोन सीना का कोई बहुत बड़ा मैच कमेंट में जरूर बताए क्या आप चाते हैं कि जोन सीना बने 17 बार चैंपियन WWE की हर ख़बर के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूले